Hello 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 everyone, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल VigyanShala पे, जहां हम देते हैं आपके सपनों को नई ऊंचाई और नया आकार। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं, VigyanShala लेकर के आया है गणित की शाला, Math's की क्लासेस। जी हाँ, Math's जो कि हर एक एग्जाम में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। Math's के सीरीज़ हम, Math's का सॉल्यूशन हम इस सीरीज़ में लेके आए हैं और आप सभी को पता है कि इस सीरीज़ में, इस सीरीज़ को हमने दो लेवल में डिवाइड किया है। एक है बेसिक लेवल, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, एक है, एक रहेगा बेसिक लेवल। बेसिक लेवल जिसमें हम आसान आसान सी चीज़ें करेंगे, आसान से कंसेप्ट करेंगे और बेसिक बेसिक क्वेश्चन करेंगे। बेसिक लेवल इन सारी एग्जाम्स के लिए fruitful है, जैसे कि SSC CHSL, CGL, CGL का tier one, MTS, SSC MTS, SSC group D, SSC CPO, RRB NTPC, RRB group D, MP SI, UP SI. इसके अलावा हम एडवांस लेवल भी कवर कर रहे हैं। एडवांस लेवल में हम अच्छे अच्छे लेवल के क्वेश्चंस कवर करने वाले हैं। एडवांस लेवल के क्वेश्चन जो है इन एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, जो कि SSC CGL मेंस है और RRB NTPC CBT 2 है। तो आप सभी को पता है कि हमने अभी तक में ज्योमेट्री टॉपिक स्टार्ट कर दिया है। ज्योमेट्री मतलब ज्यामिति स्टार्ट कर चुके हैं और आज हम पढ़ने जा रहे हैं पार्ट थ्री। पार्ट वन और पार्ट टू हम कवर कर चुके हैं। पार्ट वन में हमने पढ़ा पॉइंट, पॉइंट लाइन और एंगल, हिंदी में कहूँ तो बिंदु, रेखा और कोण। और पार्ट टू में हमने पढ़ा Polygon यानी कि बहुभुज, बहुभुज का भी बेसिक लेवल। इन दोनों के हमने बेसिक लेवल पढ़े और आज पार्ट थ्री है। पार्ट थ्री में हम Polygon ही पढ़ेंगे, लेकिन उसका एडवांस लेवल पढ़ेंगे। Polygon मतलब बहुभुज, बहुभुज का एडवांस लेवल। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी के इस सेशन को स्टार्ट करते हैं। और इस सेशन को स्टार्ट करने से पहले हमेशा की तरह मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, बांटेंगे ढेर सारा प्यार और हो जाइए तैयार, क्योंकि अब हम इस सेशन को स्टार्ट करने वाले हैं। तो चलते हैं हमारी पहली स्लाइड पर। पहली स्लाइड पर, पहली स्लाइड ब्लैंक है। ब्लैंक इसलिए क्योंकि हमेशा की तरह हम क्या करते हैं, रिवीजन, जो भी हमने पढ़ा है उसका करते हैं रिवीजन। तो सबसे पहले जो भी हमने पढ़ा उसका रिवाइज करते हैं। मैंने कल आपको बताया था Polygon, Polygon क्या होता है। Polygon एक ऐसी ज्योमेट्री होती है जो कि बहुत सारी साइड से, जिसमें बहुत सारी साइड्स होती है ना, बहुत सारी साइड हो सकती है, है ना। इस तरह से मैंने एक Polygon बनाया था। Polygon में हमने देखा था ये इंटरनल एंगल होता है। इसके अलावा मैंने बताया था एक्सटर्नल एंगल होता है। एक्सटर्नल एंगल कुछ इस तरह होता है कि आपको एक लाइन को एक्सटेंड करना पड़ता है, फिर दोनों के बीच में जो एंगल बनता है वो एक्सटर्नल एंगल होता है। इंटरनल एंगल को हमने आई से डिनोट किया था। इंटरनल एंगल मतलब आंतरिक कोण, एक्सटर्नल एंगल मतलब बाह्य कोण, और इसको हमने ई से डिनोट किया। इसके अलावा हमने इसमें देखे थे डायगोनल, डायगोनल अलग से बना देता हूँ, जल्दी से रिवीजन कर रहे हैं, जल्दी से। किन्हीं भी दो <clears throat> किन्हीं भी दो शीर्षों को मिलाने वाले जो लाइन होती है, जो रेखा होती है, उसको डायगोनल बोलते हैं। ये दो शीर्ष है, इनको मिला दिया तो ये क्या बन गया, डायगोनल। याद रखिए, ऐसे शीर्ष ऐसे शीर्ष जो अल्टरनेट ना हो, है ना, जैसे कि इस शीर्ष को इससे और इससे नहीं मिलाना है, पास वाले से नहीं मिलाना है, बचे हुए जो शीर्ष है उससे मिलाना है, यानी कि इससे मिलाना है, तब जाके आपको विकर्ण मिलेगा, डायगोनल मिलेगा। इसके अलावा हमने तीन इंपॉर्टेंट बात देखी पॉलीगन में, बहुभुज में, वो मैं यहाँ पे फटाफट बता देता हूँ कि जो एक्सटर्नल एंगल होता है, यानी कि जो बाह्य कोण होता है, उसको कैसे निकाला जाता है, उसका फॉर्मूला उसका फॉर्मूला होता है 360 डिवाइड बाय एन। एन क्या था जहाँ पर भुजाओं की संख्या, नंबर ऑफ साइड्स, है ना। इंटरनल एंगल का फॉर्मूला हमने देखा जो कि था 180, 1 minus two divide by N. N क्या है यहाँ पर, नंबर ऑफ साइड्स। फिर हमने देखा कि number of diagonal, number of diagonal कितना होते हैं, <clears throat> नंबर ऑफ डायगोनल होते हैं N, N minus three divide by two, ठीक है। ये तीन अति महत्वपूर्ण फॉर्मूले पॉलीगन से और इसी पे, इसी पे हमने सारे क्वेश्चन कर लिए थे बेसिक बेसिक। आज हम करेंगे एडवांस क्वेश्चन। एडवांस क्वेश्चन बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन करने वाले हैं आज अपन। तो चलते हैं सबसे पहले क्वेश्चन पे। देखिए पहला क्वेश्चन मैंने कल के कंसेप्ट पे रखा है, बेसिक लेवल पे रखा है। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्वेश्चन समझते हैं सबसे पहले। क्वेश्चन बोल रहा है the internal sorry interior angle of regular polygon exceeds its exterior angle by 108, the number of sides of the polygon is. एक समबहुभुज का अंतःकोण उसके बाह्य कोण से 108 डिग्री अधिक है। बोल रहा है कि अंतःकोण जो है यानी कि आंतरिक कोण जो है वो 108 डिग्री अधिक है बाह्य बाह्य कोण से, है ना, ये बता रहा है। और आपको बोल रहा है कि बहुभुज की भुजाओं की संख्या कितनी होगी। तो करते हैं स्टार्ट। बहुभुज की <clears throat> संख्या निकालनी है हमको। एक सेकंड इसको जरा सही करते हैं, ठीक है, करते हैं स्टार्ट। आपको दे रखा है इंटीरियर एंगल एक्सटीरियर एंगल से कितना अधिक है, 108 डिग्री, ठीक है। इसके लिए मैं आपको कल एक छोटी सी ट्रिक बताई थी। ट्रिक क्या थी, सीधे हमको इसको जब भी डिफरेंस दिया रहे, ये क्या है, डिफरेंस है ना, अंतर है, ये डिफरेंस है। देखो अंतर दे रखा है कि इंटरनल एंगल एक्सटीरियर एंगल से कितना अधिक है, 108 अधिक है, तो इंटरनल एंगल अधिक है, एक्सटर्नल एंगल कम है, एक्सटर्नल एंगल कम है, भाई भाई कोण कम है, आंतरिक कोण अधिक है, और वो कितना अधिक है, वो 108 डिग्री अधिक है। तो ये आपको डिफरेंस दे रखा है। तो जब जब डिफरेंस देके रखे तो हमारे पास एक सीधा फॉर्मूला मैंने डिराइव करा था कल, वो ये है one minus four divide by N equal, जो भी डिफरेंस आपको दिया है ऊपर आपको डिफरेंस रखना है, difference divide by difference divide by one eighty, है ना। तो इसको सीधे हम इस फॉर्मूले से करेंगे, one divide by four, one minus four divide by N, difference कितना है one zero eight degree divide by one eighty. इसको हम जब काटेंगे, ये काटने पर बनेगा यहाँ पर three by five, three by five कर देते हैं यहाँ पर, three by five. अब इसको आगे सॉल्व कर लेते हैं, आगे यहाँ पर हो जाएगा one minus four, one minus three by five को मैं इधर लेके आता हूँ इक्वल के, और फोर बाई नाइन को इधर, तो फोर बाई नाइन। तो आपको इसको एलसीएम लेके जब सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा two by five equals four by nine. इसको सॉल्व करेंगे आगे तो आ जाएगा एन इक्वल्स टू टेन। तो यहाँ पर क्वेश्चन का आंसर हो गया कि भैया कितने, कितनी साइड्स है उसमें दस, ऐसा Polygon जिसमें क्या हो दस साइड हो, तो उसका इंटीरियर और एक्सटीरियर एंगल का डिफरेंस कितना है वन जीरो एट डिग्री, और हमने उसका आंसर निकाला कितना आ जाएगा दस। ये हो गया ए इसका आंसर, ठीक है। अब चलते हैं, ये था बेसिक क्वेश्चन। अब आते हैं अपन एडवांस क्वेश्चन पर। एडवांस लेवल का पहला क्वेश्चन, एक सेकंड एक सेकंड, हाँ एडवांस लेवल का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन बोलता है कि in a regular polygon the exterior and interior angles are in the ratio one is to four, the number of sides of polygon is. Hindi में बताएँ तो किसी बहुभुज में बाह्य तथा अंत कोण का अनुपात एक रेशियो चार है, एक अनुपात चार है, तो बहुभुज में भुजाएँ ज्ञात करें। तो आपको बोल रहा है क्वेश्चन, <clears throat> ध्यान से समझिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है। क्वेश्चन बोल रहा है कि भैया आपको दे रखा है किसका रेशियो दे रखा है, एक्सटीरियर एंगल और इंटीरियर एंगल, मतलब बाह्य कोण जिसको हम ई से डिनोट करते हैं, रेशियो आंतरिक कोण जिसको हम आई से डिनोट करते हैं, उसका रेशियो दे रखा है एक रेशियो चार, एक रेशियो चार दे रखा है। अब आप याद करो कि एक्सटीरियर एंगल का फॉर्मूला क्या था। एक्सटीरियर एंगल का फॉर्मूला था E equal to three sixty degree divide by N, और आई का फॉर्मूला क्या था, आई का फॉर्मूला था one eighty degree one minus two divide by N, है ना। इसको जरा ठीक से एलसीएम लेके अगर सॉल्व करें तो ये आएगा वन एट्टी, एलसीएम ले लेते हैं N minus two divide by N, तो ये इंटीरियर एंगल का फॉर्मूला हो गया। अगर हम एक्सटीरियर एंगल और इंटीरियर एंगल का रेशियो निकालें, एक्सटीरियर मतलब बाह्य कोण और आंतरिक कोण का रेशियो यानी कि अनुपात निकालें, तो कैसे निकालेंगे, थ्री सिक्सटी यानी तीन सौ साठ बटे में एन, डिवाइड करेंगे, divide divide one eighty N minus two बटे में एन, ठीक है। यहाँ लिख देते हैं आगे, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा आई होप। अब 360 डिवाइड बाय एन, इस रेशियो को हम हटाएँगे तो बचेगा हमारे सामने, यहाँ पर गुणित लगा देते हैं, और ये जो ये जो क्वांटिटी ये क्या हो जाती है, उल्टी हो जाती है, है ना। ये आपको पता होना चाहिए कि भैया डिवाइड हटाने पर ये क्वांटिटी, ये जो यहाँ पे जो दे रखा है रेशियो, ये उल्टा हो जाएगा और ये गुणित लग जाएगा, तो उल्टा हो गया मतलब एन डिवाइड बाय एक सौ अस्सी N minus two. अब आप इसको जब सॉल्व करेंगे तो आपको मिलने वाला है एन से एन कटेगा, है ना, और ये काटेंगे 180 से 360 तो ये 2, तो आपको बचने वाला है two divide by N minus two, two divide by N minus two. ये रेशो आ गया है इंटरनल और एक्सटर्नल एंगल, एक्सटर्नल एंगल और इंटरनल एंगल का रेशो आ चुका है। अब आगे हम इसको सॉल्व करेंगे। तो मैं एक सबसे पहले ब्लैंक स्लाइड ले लेता हूँ, एक ब्लैंक स्लाइड लेते हैं हम, ब्लैंक स्लाइड लेंगे, एक सेकंड, यहाँ से जरा ब्लैंक स्लाइड लेते हैं, हाँ ठीक है, अब करते हैं। तो हमारे पास जो रेशियो आया है वो आया है ई रेशियो आई, यानी कि एक्सटर्नल डिवाइड बाय इंटरनल का रेशियो आया है two divide by N minus two. अब हमेशा ये रेशियो यही आने वाला है, चाहे क्वेश्चन में कुछ भी दिया हो, एक्सटर्नल और इंटरनल एंगल का रेशियो यही आने वाला है, क्योंकि हमने क्या लगा है, सीधा फॉर्मूला लगाया है। तो इसलिए अब हम इस फॉर्मूला का इस्तेमाल करने वाले हर जगह पर। तो ये हो गई आपकी ट्रिक। अब आपको पूरा डिराइव नहीं करना है और आपको हमेशा याद रखना है कि एक्सटर्नल और इंटरनल का जो रेशियो है वो two is to two is to N minus two है। और आपको हमेशा याद रखना है ये एक्सटर्नल और इंटरनल का है, यानी कि ई ऊपर आएगा और आई नीचे आएगा, यानी कि बाह्य कोण ऊपर होगा, आंतरिक कोण नीचे होगा। तब क्वेश्चन में आपको रेशियो दे रखा था वन इज टू फोर, ये आपको रेशियो दे रखा था, आपको निकालना है एन। एन मतलब है क्या, एन मतलब है भुजाओं की संख्या, है ना, उस Polygon में, उस बहुभुज में कितनी भुजाएं हैं, वही तो एन है, वही तो आपको निकालना है। तो यहाँ से आप निकाल सकते हैं। कैसे निकालेंगे, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे। ये हो गया एट, इधर हो गया एन माइनस टू, यहाँ से एन निकालोगे तो एन आ जाएगा टेन। तो आंसर हमारा है टेन, यानी कि उस Polygon में कितनी भुजाएं हैं, दस, है ना। आप चाहे तो क्वेश्चन में ऑप्शन देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देख देखें हम तो ऑप्शन ही हो जाएगा, आंसर हो जाएगा हमारा बी, है ना, बी हो जाएगा। तो इसकी भुजाएं कितनी थी, दस। तो यह हुआ हमारा क्वेश्चन। तो अब आपको हमेशा याद रखना है, है ना, क्या याद रखना है कि जो रेशियो है, जो रेशियो है ई डिवाइड बाय आई, उसका रेशियो हमेशा आएगा two divide by N minus two. तो एक फॉर्मूला और ये Polygon में ऐड करते हैं जब क्वेश्चन एडवांस लेवल का हो जाएगा तब, तो ये आपको याद रखना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं और इस फॉर्मूले का इस्तेमाल करते हैं, देखते हैं क्या होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the ratio of each interior angle to each exterior angle of a regular polygon is three is to one, the number of sides of the polygon is. Hindi में कहें, एक सम बहुभुज के आंतरिक व बाह्य कोणों का अनुपात जो है वो तीन अनुपात एक दे रखा है। बहुभुज में कितनी भुजाएं हैं ये आपको बताना है।
देखिए ध्यान से देखिए, यहाँ पर रेशियो किसका दे रखा है, रेशियो दे रखा है interior angle to exterior angle, मतलब इंटीरियर मतलब आई, आई रेशियो ई आपको दे रखा है थ्री इज टू वन, लेकिन मुझे पता है, अभी मैंने देखा कि ई रेशियो आई होता है मेरे पास में two divide by N minus two, अभी सॉल्व किया हमने, डिराइव किया, तो हमको तो दे रखा है, एक सेकंड, हमको दे रखा है ई डिवाइड बाय, हमको तो पता है ई डिवाइड बाय आई, लेकिन हमको क्वेश्चन में दिया आई डिवाइड बाई, तो उल्टा कर लेंगे, उल्टा कर लो, इसके इक्वल में रख दो आप ई डिवाइड बाय आई मतलब वन डिवाइड बाय थ्री, है ना। और अब इसको क्या कर लो, सॉल्व कर लो, इसको सॉल्व कर लो, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर दो, है ना, तो जाएगा N minus two, three to ज़ा सिक्स, आंसर हो गया three, N equal to eight, answer क्या हो गया एट, मतलब उस पॉलीगन में कितनी भुजाएं, आठ भुजाएं, इसका आंसर यहाँ पर हो जाएगा सी, ठीक है। उस पॉलीगन में आठ भुजाएं, सीधे हो गया ये पूरा, डिराइव विराइव कुछ नहीं करना, सीधे फॉर्मूला लगाया two divide by N minus two. हमेशा याद रखना है कि वो रेशियो ई बाय आई का है, two divide by N minus two. ये हो गया एक क्वेश्चन आपका, ठीक है, एडवांस लेवल का क्वेश्चन चुटकियों में सॉल्व हो गया। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़ेंगे। Each internal angle of regular polygon is two times its external angle, है ना। लैंग्वेज बदल दी है, क्वेश्चन वही है, लैंग्वेज बदल दी, बोल दिया कि हर एक किसी बहुभुज का आंतरिक कोण उसके बाह्य कोण का दो गुना है, तो बहुभुज की भुजाएँ ज्ञात कीजिए। तो करते हैं इस क्वेश्चन को। बोल रहा है कि जो इंटरनल एंगल है, यानी कि जो आंतरिक कोण है, आंतरिक कोण जो है वो दुगना है, किसका दुगना है, बाह्य कोण का, बाह्य कोण का दुगना है, है ना। तो अब क्या आप इसको ऐसा लिख सकते हो, I divide by E equals two ratio one, ऐसा लिख सकते हैं। और हमको ऑलरेडी पता है, हमको ऑलरेडी पता है, क्या पता है हमको, ई डिवाइड बाय आई का रेशियो पता है, वो कितना होता है, two divide by N minus two, हो गया। अब हमको <clears throat> निकालना एन है, हमारे सामने आई बाई ई दे रखा है हमारे पास, हमको उसको ई बाय आई में लेना है, तो क्या करेंगे, उल्टा कर देंगे, तो टू रेशियो वन क्या हो जाएगा, वन बाय टू हो जाएगा, है ना। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो यहाँ से आ जाएगा N minus two equal to four, N की वैल्यू आ गई सिक्स, है ना। तो इसका आंसर हो गया बी, बी हो जाएगा इसका आंसर। तो क्वेश्चन का आंसर ये हो गया है कि छः भुजाएँ हैं उसमें। तो आपको हमेशा याद रखना है कि ई बाय आई का जो रेशियो है, पचास बार बताऊँगा मैं, एक्स बाह्य एंगल डिवाइड बाय, अ, आंतरिक एंगल, आंतरिक कोण का जो रेशियो है वो two by N minus two होगा, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोलता है, आराम से पढ़ेंगे। The sum of all interior angles, ध्यान से सुनिए, the sum of all interior angles of a regular polygon is twice the sum of its exterior angle, the number of sides of polygon is. Hindi में बोलूं, किसी भी बहुभुज के आंतरिक कोणों का योग, जितने भी आंतरिक कोण है उनका जो योग है वो बाह्य कोणों के योग का दुगना है, है ना। तो बहुभुज की भुजाएँ ज्ञात करनी है। तो आपको दे क्या रखा है ये समझ, समझने की कोशिश करिए, बहुत ध्यान से समझने की कोशिश करिए, क्वेश्चन बहुत ही बढ़िया है। दे के क्या रखा है ये समझते हैं सबसे पहले। <clears throat> हमको दे रखा है योग, दे रखा है आंतरिक कोणों का योग। मैं योग को लिखता हूँ समेशन, समेशन, और आंतरिक कोण को लिखता हूँ आई, है ना। तो समेशन आई दे रखा है आपको, दुगना है, किसका दुगना है, बाह्य कोण के योग का। तो बाह्य कोण का योग यानी कि समेशन ऑफ बाह्य कोण यानी कि ई, ई यानी कि एक्सटीरियर एंगल का दुगना है, मतलब टू टाइम्स है, मतलब टू लगा दिया। अब मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि समेशन ई कितना होता है, समेशन ई होता है 360 डिग्री। पहले लेक्चर में बेसिक में जाके देखना, मैंने बताया आपको कि जितने भी <clears throat> बाह्य एंगल होते हैं उनका जो समेशन होता है, यानी कि उनको जब हम जोड़ते हैं, जितने बाह्य एंगल को जोड़ते हैं तो आता कितना है, 360 डिग्री आता है। एक बात तो ये, दूसरी बात समेशन ऑफ आई होता है 180 एन माइनस टू, one eighty N minus two. ये भी मैं आपको बता चुका हूँ कि आंतरिक कोणों का योग जो है वो 180 ब्रैकेट में एन माइनस टू होता है। अब इस दोनों फॉर्मूले को आपको यहाँ पर रखना है, सिंपल सी बात है। तो 180 एन माइनस two equals two multiply three sixty, है ना। इसको काटो, ये टू हो गया, तो n minus two equal four, तो आंसर आ गया यहाँ पे एन इक्वल टू सिक्स। कितना आसान क्वेश्चन, लैंग्वेज टफ लेकिन तरीका बहुत आसान, बहुत आसानी से क्वेश्चन हो गया। इसका आंसर हो जाएगा डी, इसका आंसर हो जाएगा डी, है ना। छः, छः उसके क्या होंगे, भुजाएँ होगी, और छह भुजाओं वालों को क्या कहते हैं अपन, हेक्सागन, है ना, हेक्सागन। और हिंदी में कहें तो षष्ठ भुज, षष्ठ भुज। तो ये हुआ आपका एक और क्वेश्चन। अब चलते हैं जरा एक और क्वेश्चन पे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन, बहुत ही एडवांस लेवल का क्वेश्चन है, बहुत ध्यान से आपको पढ़ना है। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, ratio of, ratio of number of sides of two regular polygon. दो दो Polygon है, दो दो Polygon, तो दो दो Polygon के साइड का, एक साइड का रेशियो पाँच है तो एक का छह है, है ना। And the ratio of their each interior angle is twenty four is to twenty four, मतलब उनके आंतरिक कोणों का रेशियो दे रखा है। पूछ रहा है then the number of sides of this two polygon, मतलब एक Polygon है पहला, एक दूसरा Polygon है दूसरा, है ना, मतलब दो Polygon दे रखे हैं हमको, ठीक है। अगर मैं मान लूँ कि इस Polygon की, इस Polygon की जो साइड है वो एन वन है, इस Polygon की साइड एन टू है। इसके अलावा मैं मान लेता हूँ कि इस Polygon का जो इंटीरियर एंगल है वो आई वन है, इस Polygon का इंटीरियर एंगल मैं मान लेता हूँ आई टू, यानी कि आंतरिक कोण, आंतरिक कोण आई वन है, आंतरिक कोण आई टू है।
ऐसा मैंने मान लिया, दो Polygon दे रखे हैं। बोल रहा है, जो जो बोल रहा है वो करते जाते हैं। पहला बोल रहा है कि बहुभुज की भुजाओं की संख्या का अनुपात पाँच अनुपात छः है, मतलब इनकी बहुभुज की जो संख्याएं हैं, बहुभुज की जो संख्याएं हैं, बहुभुज की संख्याएं कितनी है, एन वन एन टू, है ना, एन वन, एक सेकंड, हाँ अरे ठीक है, एन वन और एन टू का रेशियो दे रखा है, बहुभुज की संख्याओं का रेशियो ही तो दे रखा है, पाँच इस टू छः, है ना, ये आपको दे रखा है। इसके अलावा वो आपको बोल रहा है, अगर आप चाहें तो यहाँ पर इसको ज़रा सॉल्व कर सकते हैं, इसे के रेशो ले लो, यहाँ पर के रेशो कंसिडर करते हैं अपन रेशो में, है ना, तो हम यहाँ से निकाल सकते हैं एन वन फाइव के हो सकता है और एन टू हो गया हमारा सिक्स के, ठीक है, सिक्स के। इस तरह से हम रेशो में इसको कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है, <clears throat> रेशो को इसमें कन्वर्ट कर सकते हैं। फिर आपको दे रखा है कि जो आंतरिक कोणों का अनुपात है, आंतरिक कोण मतलब आई वन और आई टू का जो अनुपात दे रखा है वो दे रखा है चौबीस अनुपात पच्चीस, ठीक है। अब आपको पता होना चाहिए कि आई वन यानी कि आंतरिक कोण का फॉर्मूला क्या होता है, फॉर्मूला पता होना चाहिए। एक काम करते हैं, नई स्लाइड लेते हैं, ब्लैंक स्लाइड उस पर करते हैं, इसी को कंटिन्यू करते हैं ब्लैंक स्लाइड पे। एक सेकंड रुकिए आप। आंतरिक कोण का फॉर्मूला हमको पता होना चाहिए, आंतरिक कोण का फॉर्मूला क्या है, अभी हमने देखा, हमने निकाला आई वन आई टू दे रखा है चौबीस डिवाइड बाय पच्चीस, ठीक है। इसको आगे सॉल्व करते हैं। आई वन मतलब one eighty, one eighty N one minus two divide by N one, ठीक है, मल्टीप्लाई कर देता हूँ मैं, डायरेक्ट कर रहा हूँ, N two one eighty N two minus two, है ना, मैंने इसको डायरेक्ट कर दिया, यहाँ पर डिवाइड आना था लेकिन मैंने डायरेक्ट सॉल्व कर दिया, इक्वल हो जाएगा twenty four divide by twenty five, ठीक है, ये इसको ऐसा लिखते हैं, ठीक है। अब जरा इसको काटते हैं, है ना, इससे कट जाएगा, ठीक है। एन वन की वैल्यू रखो, एन वन की वैल्यू थी five K minus two divide by N one की value five K into N two की value six K, six K, six K minus two equals twenty four divide by twenty five. ये हो गया आंसर, खत्म होने वाला है क्वेश्चन। के से के काट दो, सिक्स से काटो ये फोर हो गया, फाइव से काटो ये फाइव हो गया, ठीक है, ये ध्यान रखो ये ब्रैकेट में। तो ये यहाँ पर बना क्या, five K minus two divide by six K minus two equals four by five बना। इसको आप सॉल्व करेंगे, सॉल्व करेंगे तो five twenty five K minus ten equal twenty four K minus eight, है ना। इसको इधर लेके आएंगे तो के बचेगा, इसको उधर लेके जाएंगे तो यहाँ पर टू बचेगा। के की वैल्यू टू है, आपको निकालना क्या था, निकालना क्या था यहाँ पे लिख देते हैं, निकालना क्या था, एन वन की वैल्यू निकालनी थी और एन टू की वैल्यू निकालनी थी। एन वन था फाइव के, तो फाइव के फाइव इंटू टू हो गया, तो ये कितना हो गया टेन। एन टू की वैल्यू सिक्स के, तो ये कितना हो जाएगा ट्वेल्व। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा टेन एंड ट्वेल्व। ठीक है, इस तरह से इस क्वेश्चन को करना है। थोड़ा सा लेंदी है लेकिन एडवांस लेवल का क्वेश्चन है, इसी तरह के क्वेश्चन आते हैं। तो एक बार जरा हम ऑप्शन में देख लेते हैं, ऑप्शन में है कि नहीं इस तरह का आंसर। हाँ है, इस तरह का आंसर है और वो आंसर है ए, है ना। तो आंसर आ गया आपका दस और बारह। तो आपको दो अलग अलग पॉलीगन दे रखे थे, उसके साइड का रेशियो और इंटरनल एंगल का रेशियो दे रखा था, उससे हमने निकाला आंसर। अब जरा नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन भी सेम उसी की तरह है। Number of sides in the two regular polygons are in the ratio of five is to four. The difference between their inter interior angle of the polygon is six degree. अब इस क्वेश्चन को आप अपने से करिएगा, इस क्वेश्चन को अपने से करिए और इसका आंसर आप कमेंट में लिखिए। नहीं होता है तो इसको हम कल बताएंगे, पर इसको आपको खुद से करना है और हो जाएगा ये। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन, एकदम एडवांस लेवल का क्वेश्चन है। Measure of each interior angle of regular polygon can never be. Question बोल रहा है, हिंदी में बता देता हूं मैं आपको, किसी बहुभुज के आंतरिक कोण का मान कभी भी नहीं हो सकता। आंतरिक कोण का मान इनमें से ऐसा एक ऐसी वैल्यू है जो हो ही नहीं सकती कभी भी। अब वो कैसे, वो करके देखना पड़ेगा। वो कैसे करके देखेंगे, एकदम बेसिक से करते हैं, बेसिक से क्वेश्चन को करते हैं, है ना। आंतरिक कोण की बात करिए तो आंतरिक कोण का फॉर्मूला लिखेंगे हम। आंतरिक कोण का फॉर्मूला बता चुका हूँ, one eighty one minus two divide by N, ये होता है आंतरिक कोण का फॉर्मूला। तो आंतरिक कोण इनमें से नहीं हो सकता है, तो सारी वैल्यू हम एक एक करके रख के देखेंगे, है ना, और देखते हैं फिर क्या निकल के आता है। सबसे पहले हम ए वैल्यू रख रहे हैं वन फिफ्टी, है ना, ए की वैल्यू रख रहे हैं वन फिफ्टी, इसको काटेंगे, यह जाएगा फाइव, यह जाएगा सिक्स, आ जाएगा five by six, two by nine, two by nine को हम इधर लेके आए इक्वल के, और one minus five by six इसको इधर लेके गए, टू बाई नाइन इक्वल्स ये हो जाएगा वन बाई सिक्स, यहाँ से आंसर आ जाएगा एन इक्वल टू ट्वेल्व। देखिए एन की वैल्यू, एन की वैल्यू हमारे सामने आ रही है ट्वेल्व, मतलब ये तो पॉलीगन हो सकता है, रेगुलर पॉलीगन हो सकता है, उसकी वैल्यू ट्वेल्व आ रही है, एन की वैल्यू पॉइंट में नहीं आ रही है, है ना, एक वैल्यू आ रही है, होल, होल नंबर आ रहा है, तो इसीलिए ये, ये वाला ऑप्शन तो नहीं है, है ना, मतलब 150 डिग्री तो आंतरिक कोण हो सकता है। अब अपन आगे वाला रख के देखते हैं, ब्लैंक स्लाइड पे, नेक्स्ट वाली स्लाइड पे चलते हैं और करते हैं।
Interior angle 180 degree, one minus two by N. क्या दे रखा है सेकंड वाली वैल्यू 105, 105, 180, 1 माइनस टू बाय एन, है ना। 105 divide by 180 equals one minus two by N. अब इसको ज़रा सॉल्व करेंगे, इसको सॉल्व कर लो, 5 से काट दो, इसके अलावा फिर इसको 3 से काट दो, आपके पास आ रहा है seven by twelve, seven by twelve equals one minus two by N. इसको और आगे सॉल्व करेंगे, two by N one minus seven by twelve, two by N equals five by twelve. अब ध्यान से आप देखेंगे यहाँ पर, यहाँ पर अगर अपन इसका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करें तो आपके पास आ जाएगा twenty four divide by five. अब आप ही मुझे बताइए, कोई भी साइड अगर हम इसको सॉल्व करते हैं, इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा 4.8, है ना। क्या किसी भी रेगुलर पॉलीगन में साइड ऐसा हो सकता है कि चार साइड और पॉइंट एट साइड, है ना, पॉइंट एट साइड तो होगी नहीं, या तो चार होगी या फिर पाँच होगी या फिर छः होगी या फिर तीन होगी, यानी कि क्या होगा, पूरी की पूरी वैल्यू मिलेगी हमको, है ना, पॉइंट में वैल्यू नहीं आएगी। तो क्वेश्चन में ही पूछ रहा है कि क्या नहीं हो सकता है, कौन सा आंतरिक कोण नहीं हो सकता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा भाई साहब 105 डिग्री, 105 डिग्री इसका आंसर नहीं हो सकता है। इसका आंसर क्या है, आंसर 105 डिग्री है, और कहने का मतलब ये है कि 105 डिग्री आंतरिक कोण कभी भी नहीं हो सकता। तो ये हो गए हमारे एडवांस लेवल के सारे क्वेश्चन खत्म। पॉलीगन हमने सारा खत्म कर लिया है। पॉलीगन में इसके अलावा और कुछ भी नहीं आने वाला है। जो मैंने आपको तीन फॉर्मूले बताए हैं, तीन से चार चीज़ें मैंने आपको इस पॉलीगन में बताई है, उसी पर सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। अब मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आप वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, बांटेंगे ढेर सारा प्यार, और अगले वीडियो में बने रहेंगे, अगले सीरीज़ में, अगले सेशन में बने रहेंगे, क्योंकि इसके बाद हम करने वाले हैं ट्रायंगल, है ना। ट्रायंगल से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, बहुत सारी चीज़ें ट्रायंगल से रिलेटेड करेंगे, बहुत सारे ट्रिक्स और बहुत सारी अच्छी चीज़ें देखने वाले हैं। तो मिलते हैं हम अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।